किसान भाइयों नमस्कार, मैं दशरथ धाकड़, आप देख रहे हैं D Farming YouTube चैनल। आज हम एक बार फिर से चने की तेज़ी मंदी रिपोर्ट के बारे में बात करेंगे, यानी कि चने के भाव में जो हल्की तेज़ी देखने को मिली है, इस तेज़ी के क्या कारण हैं और आने वाले समय में चने का भाव क्या रहेगा, चने में तेज़ी के क्या कारण रहेंगे। पूरी सटीक तेज़ी मंदी रिपोर्ट मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। अगर आप सही जानकारी चाहते हैं, इस वीडियो को अंत तक देखें, पूरी जानकारी आपको मिलेगी। जो किसान चैनल पर पहली बार आए, नीचे दिए लाल अक्षरों में सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, पास में जो घंटी है उसे दबाएं ताकि आपको हमारा हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। किसान भाइयों, चने में जो इस साल काफ़ी ज़्यादा तेज़ी देखने को मिली, चने के भाव ने कई सालों के रिकॉर्ड तोड़ दिए थे, लेकिन उसके बाद से लगातार चने के भाव में मंदी देखी जा रही है। चना पाँच हज़ार के आसपास अब बना हुआ है, जो कि भाव सात से आठ हज़ार तक पहुंच गया था, वही भाव अब चार हज़ार या पाँच हज़ार के आसपास बना हुआ है। ऐसे में पिछले सप्ताह से आज की हम बात करें तो चने के भाव में हल्की तेज़ी देखने को मिली है। इस तेज़ी के पीछे की कारण की बात करें तो किसान भाइयों, सरकार ने जो दालें हैं उनकी स्टॉक लिमिट पहले तय की थी, जिसके चलते दालों का स्टॉक ज़्यादा नहीं हो रहा था, जिस कारण से चने के भाव में मंदी देखी जा रही थी। लेकिन सरकार ने बड़ा फैसले फैसला लेते हुए दालों की स्टॉक लिमिट सीमा को बढ़ा दिया है। कहने से मतलब मेरा मतलब है कि जो पहले लिमिट थी उस लिमिट को अब उसमें वृद्धि की गई है, जिससे अब अधिक मात्रा में स्टॉक किया जा सकता है, जिसका प्रभाव चने में देखा गया है और चने के भाव में थोड़ा सुधार देखने को मिला है। इसके अलावा कई सारे कारण हैं जिनसे चने के भाव में परिवर्तन देखने को मिल सकता है और थोड़ी तेज़ी की संभावना भी बन सकती है। विदेशों पर निर्भरता, किसान भाइयों, जैसा कि इस साल ऑस्ट्रेलिया में चने का उत्पादन काफ़ी कम हुआ है, वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डिमांड चने की हो रही है, जिस कारण से भारतीय बाज़ारों में चने के भाव में तेज़ी देखी जा सकती है। जैसा कि पहले कुछ समय से लगातार मंदी आ रही थी, लेकिन अब चने के भाव में थोड़ा सुधार हुआ है। इसके अलावा मजबूत मांग, किसान भाइयों, चने की मांग मजबूत बनी हुई है, लगातार दालों की कीमतों में तेज़ी आ रही है। साथ ही बरसात में दालों की कीमतों में और ज़्यादा तेज़ी देखने को मिल सकती है और लगातार इसकी मांग भी मजबूती से बनी हुई है। मंडियों में आवक कम होने से इसकी मांग दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है, जिस कारण से चने के भाव में अनुमानकर्ताओं के अनुसार तेज़ी आने की संभावना बन सकती है। इसके अलावा स्टॉक लिमिट सीमा बढ़ा दी गई है, जिससे भी चने के भाव में तेज़ी आ सकती है। किसान भाइयों, चने की नई फसल को आने में काफ़ी ज़्यादा समय बचा है। जब तक चने की मजबूत मांग अगर इसी प्रकार बनी रहती है तो चने में अब थोड़ा सुधार हो सकता है, क्योंकि अब चने की आवक बिल्कुल कम हो चुकी है। साथ ही विदेशों पर निर्भरता के चलते चने का निर्यात किया जा सकता है और अगर ज़रूरत होती है तो आयात भी हो सकता है, लेकिन अभी ज़्यादा ज़रूरत नहीं है क्योंकि भारत में 2020 के मुकाबले 2021 में चने का ज़्यादा उत्पादन हुआ है, जिससे चने के निर्यात के चांसेस भी बनते हैं। अगर निर्यात होता है तो चने में किसान भाइयों को काफ़ी ज़्यादा तेज़ी मिल सकती है। तो ये कुछ ऐसे बड़े कारण हैं जिनसे आने वाले समय में चने के भाव में परिवर्तन किसान भाइयों को मिल सकता है। कोई भी निर्णय आप अपने विवेक से लें ताकि आपको चने का अच्छा भाव मिल सके। उम्मीद करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आए तो वीडियो को लाइक और अधिक से अधिक शेयर करें। धन्यवाद।